नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर सर्वप्रथम आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे palm का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त किया जाएगा। और यहाँ पर जितने भी आपके प्रश्न हैं और बहुत सारे ऐसे रीजंस भी हैं जिसके कारण आप बहुत छोटे-छोटे अंतरों से सफल होने में रह गए हैं, उन सभी के बारे में भी महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में रहेगी। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करें फिंगर के लेंथ पे, तो फिंगर की लेंथ palm के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा शॉर्ट या बहुत ज़्यादा लॉन्ग नहीं है। इसे कहते हैं नॉर्मल और मिक्स टाइप ऑफ फिंगर, जिसका तात्पर्य यह होता है कि समय परिस्थिति के अनुसार अपने आप को ढालना, एडजस्टिंग और flexible type of nature personality होना, सिचुएशंस के अकॉर्डिंगली सूटेबल डिसीजंस ले पाना और बहुत जल्दी लेट गो, मूव ऑन और आगे बढ़ने की योग्यता प्राप्त करना। ये सारे कॉम्बिनेशन एक प्रकार से flexible nature, attitude and personality को बिल्ड करते हैं। यहाँ पर जब भी लिटिल फिंगर थोड़ा बहुत भी एक प्रकार से टेढ़ा हो या फिर बाकी फिंगर से थोड़ा बहुत भी अलग दिखाई दे, क्योंकि बाकी palm पिक्स में ये थोड़ा सा डिफरेंस दिखाई दिया है, तो इस कंडीशन में सुन सबकी लेते हैं, करते अपने मन की हैं। यहाँ पर लिटिल फिंगर जब भी थोड़ी बहुत भी टिल्टेड होती है, झुकी हुई रहती है, तो इस कंडीशन में थोड़ा सा कूटनीति अपने जीवन में अपनाने वाले होते हैं या फिर अलग ढंग से काम करने की चेष्टा कोई दर्शाता है। यानी सीधे स्टेप बाय स्टेप काम करने के बजाय थोड़ा स्टेप स्किप करना या कुछ ना कुछ मल्टीटास्किंग नेचर रखना या मल्टीपल थॉट्स प्रोसेस एक ही समय पर चलना, क्योंकि लिटिल फिंगर हमारे इंटेलेक्चुअल से लेकर के कम्युनिकेशन स्किल्स को मेनली इंडिकेट करता है। तो इस कंडीशन में एक और कमी ये पाई जाती है कि बोलना क्या होता है और बोल कुछ और जाते हैं। और उसी तरह जब भी यहाँ पर इंटरव्यू फेस करने की बारी आती है या पब्लिक स्पीकिंग की बारी आती है, तो उसमें भी ये कहीं ना कहीं डिफिकल्टीज क्रिएट करता है, जैसे रुक करके बात करना या फिर अपनी बात को सही ढंग से ना प्रस्तुत कर पाना या फिर यहाँ पर stage fear type of issues या shyness type of issues face करना, ये कॉम्बिनेशंस मेनली होते हैं। तो इसका अगर आप सेपरेट रेमेडी प्रेफर करें तो कहीं ना कहीं आपकी जो बुद्धिमत्ता है वो तीव्र गति से भी चलेगी, कम्युनिकेशन स्किल से मार्केटिंग स्किल सारी चीज़ें बेस्ट होते हुए आपको देखने को मिलेगा। और जो थिंकिंग प्रोसेस हुआ या फिर किस बात को कब डिलीवरी करना है, इन सारी चीज़ों के प्रति कहीं ना कहीं सुधार बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। तो इन सभी चीज़ों से जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम फेस करने जा रहे हैं, तो वहाँ पर जो दो चार नंबर या फाइनल स्टेज से आप रह जा रहे हैं, वो सारे इश्यूज भी आपके ओवरकम होते हुए देखने को, बहुत इमीडिएट देखने को मिलेंगे यहाँ पे। इसके अलावा थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर के लेंथ में आप देख पाएँ तो ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है, फर्स्ट फिंगर की लेंथ थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डेफिनेटली है। तो इस कंडीशन में यह रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर देता है, मुंह से बहुत कम ना निकलता है जब भी किसी प्रकार की जिम्मेदारी की बात आती है तो, और ये बहुत अच्छे नॉलेजेबल पर्सनैलिटी का साइन भी होता है। तो ज्ञान में या जिम्मेदारी लेने में कोई कमी ना होने के कारण इस कंडीशन में जो नॉलेज है या जो टीचिंग क्वालिटीज़ है वो बहुत शानदार पाई जाती है। तो एक प्रश्न भी था आपका कि टीचिंग लाइन में क्या एक प्रकार से प्रोस्पेक्ट है, तो बहुत अच्छे स्कोप है वहाँ पे आपके।
क्योंकि जब भी फर्स्ट फिंगर की लेंथ ज़्यादा पाई गई है तो सेल्फ रिस्पेक्ट भी ज़्यादा पाया गया और हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या भी ज़्यादा होती है। इसीलिए टॉप पोजीशन अथॉरिटी पे होते हैं, नहीं तो टीचिंग लाइन में होते, नहीं तो किसी न किसी समूह का नेतृत्व करते हुए भी पाए जाते हैं। इसके अलावा फिंगर के ऊपर आपकी सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला अवेलेबल है जो फ्रेंडली नेचर अप्रोच दे रही है, तो वहीं आड़ी रेखा भी है जो इस बात को दर्शाती है कि कोई भी रिश्ता लंबा टिक नहीं पाता है। दूरियां बन जाती हैं एग्रेशन के कारण, मूड स्विंग्स के कारण। लेकिन यहाँ पर जो नेचर है वो मिक्स है, फ्रेंडली भी है और थोड़ा सा लोनली यानी एक प्रकार से सेपरेट रहने वाला भी है। फिंगर के नोट्स यहाँ डेवलप क्लियर कट नहीं है, तो नोट्स हमें थिंकिंग प्रोसेस को दर्शाते हैं कि जो आप थिंक कर रहे हैं उसके बिहाफ पे आप क्या एक्शन कर रहे हैं। तो जब नोट यहाँ बेसिकली क्लियर कट नहीं होते तो थिंकिंग प्रोसेस बहुत ज़्यादा हाई होती है, बहुत अच्छी प्लानिंग्स भी कर लेते हैं लेकिन एग्जीक्यूट नहीं कर पाते क्योंकि डाउट्स बहुत होता है या फिर अजम्पशन बहुत जल्दी लगा लेते हैं। इसलिए बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन थिंकिंग प्रोसेस में इस कंडीशन में पाया जाता है। फेलेंजेस की स्थिति वैसे ठीक है, इंटरनल मार्क्स यहाँ पर आपका डेवलप ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए ये फॉर्मेशन ठीक पाया जाता है। और थंब के साइज़ के बारे में बात करें तो ये कुल मिलाकर के सशक्त मजबूत है। जहाँ थंब का जॉइंट पॉइंट है वहाँ मांसल कम है, तो लड़ाई झगड़ा बहसबाजी इन सारी चीज़-, चीज़ों से आप जैसे ज़्यादा दूर होते हैं। और यव का चिन्ह एक तरीके से डेवलप्ड है परंतु ओपन है, तो आलिशान घर का सुख से लेकर के रिसोर्सफुल यहाँ पर आपका ओवरऑल लाइफ रहने वाला रहेगा, लेकिन कभी भी सेविंग आप प्रॉपरली कर नहीं पाएंगे क्योंकि इस कंडीशन में पैसा बहुत सरलता से हाथ से फिसलता है। फर्स्ट फेलेंज यहाँ पर डेवलप्ड अच्छा है, तो विल पावर इस कंडीशन में अच्छी पाई जाती है। और जो palm का स्ट्रक्चर है एक प्रकार से स्क्वेरिश हैंड में कन्वर्ट हो रहा है, तो ये बेसिकली हार्ड वर्किंग नेचर की निशानी होती है। तो शारीरिक या मानसिक किसी प्रकार के पराक्रम से इस कंडीशन में पीछे नहीं हटते हैं। और इसे कहते हैं बेसिकली अर्थ एलिमेंट हैंड, जो बहुत जल्दी किसी भी परिस्थिति पर काबू पाने जैसे योगों को, मूव ऑन कर पाने जैसे योगों को, स्ट्रेसफुल एंड ट्रबलिंग सिचुएशंस को भी ईजिली हैंडल टेकल कर लेने जैसे योगों को, हार नहीं मानने जैसे योगों को इंडिकेट करता है। यहाँ पर अब बात करेंगे जुपिटर के रिगार्डिंग, तो यहाँ सबसे पहले आप देख पाएंगे कि आपका जुपिटर माउंट डेवलप्ड अच्छा है, तो सांसारिक या पारिवारिक सुख या निश्चित रूप से बहुत अच्छा यहाँ पर देता है, जिसके तहत मैरिड लाइफ बहुत अच्छी यहाँ पर रहती है। कब होगी मैरिज इस विषय में भी हम आगे बात करेंगे। बाकी एक फॉर्मेशन आप ये देख पाएंगे कि कुछ अनदर आड़ी रेखाएं और एक हल्का सा स्क्वायर का साइन बिल्ड होता है यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो ये जब स्क्वायर जैसे साइंस बनते हैं तो जो भी व्यक्ति अपने जीवन में बहुत टॉप पोजीशन, अथॉरिटी या बहुत ज़्यादा रिस्पेक्टफुल पर्सनैलिटी के हो रहे होते हैं या फिर बहुत बड़े पद पर विराजमान जब होते हैं तब ऐसे साइंस आते हैं। जिनकी शादी के बाद भाग्योदय होती है उनके हाथ में भी ये साइन होते हैं। जब भी ज्ञान का सदुपयोग हो रहा हो, पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान जैसी चीज़ें बढ़ रही हों, पिता का नाम बढ़ रहा हो, प्रॉस्पेरिटी प्रॉपर्टी बढ़ रही हो, तो ये साइंस आते हैं। तो ये इस बात का बहुत हाई इंडिकेशन है कि इतने जो साल से आप सफ़र करते आ रहे हैं, अप्रॉक्सीमेटली टेन ईयर अप्रॉक्स, वो सफ़र अब कहीं ना कहीं ख़त्म होने वाला है। बहुत अच्छी प्रोग्रेस या बहुत बड़ा डिज़ायर, एम्बिशन या अथॉरिटी आपको हंड्रेड परसेंट मिलने वाली है। आपके केस में ये भी इशू रहा कि आपका जो नेचर है बहुत एम्बिशियस इस रेखा के कारण रहा, हाई थिंकिंग अप्रोच रही, उसके रिगार्डिंग मेहनत भी की, लेकिन जब भी कोई रेखा इस प्रकार से आकर के काट जाती, खासकर ये रेखा, तो ये इस बात को दर्शाती है कि फैमिली सिनेरियो के कारण या कोई अनदर फर्दर रीजंस के कारण भी डिज़ायर प्रॉपरली कंप्लीट नहीं हो पाया, या फिर जो एम्बिशन है उसके रिगार्डिंग प्रॉपर एफर्ट नहीं लग पाया। अब वो चाहे यहाँ आपका पर्सनल इशू हो सकता है या बहुत अधिक डिज़ायर एम्बिशंस हो सकता है या फिर फैमिली के रिगार्डिंग इंटरफेयर हो सकता है, लेकिन ये रेखा कहीं ना कहीं काटती है। तो यहाँ पर जब ऐसा कोई भी फॉर्मेशन हो और स्क्वायर बन जाए तो एकाएक बहुत झटके से जीवन में जो है शुभ परिवर्तन हो जाता है। तो इसलिए मैरिड लाइफ आपकी बहुत अच्छी रहने वाली है और मैरिज के योग भी हार्डली टू ईयर के अंद, जो है अंदर रहेंगे। कब रहेंगे इसका कंफर्मेशन और अभी जो है किया जाएगा। जुपिटर जब डेवलप्ड होता है तो ज्ञान में, इज्जत सम्मान में और एक प्रकार से चरित्रवान में कोई भी यहाँ कमी नहीं देखने को मिलती है। अब बात करेंगे शनि के रिगार्डिंग, तो शनि के ऊपर आड़ी रेखा इस प्रकार की जब होती है तो ये मूड स्विंग इश्यूज देता है। तो इमोशंस फीलिंग्स के रिगार्डिंग इमीडिएट फ्लक्चुएशंस भी होते हैं। बहुत जल्दी एक प्रकार से बेचैनी आना, बहुत जल्दी स्थिरता हो जाना, बहुत जल्दी एकांत प्रिय स्वभाव होना, तो बहुत क-, जल्दी इमोशनल नेचर हो जाना। अब आप अपने हृदय रेखा पे एक बार गौर करेंगे तो आपकी हृदय रेखा पहले एकदम स्ट्रेट जो है जा रही थी। स्ट्रेट जाने का तात्पर्य होता है कि ये व्यक्ति को प्रैक्टिकल, लॉजिकल, एक प्रकार से करियर ओरिएंटेड और एक प्रकार से कैलकुलेटिव टाइप ऑफ पर्सनैलिटी को बिल्ड करता है। लेकिन आप यहाँ पर देख पाएंगे कि धीरे-धीरे ये ओवरलैप करके आगे की तरफ बढ़ रही है। यानी पहले आपका विश्वास धर्म के प्रति, अध्यात्म के प्रति या रहस्यमय विद्याओं के प्रति इतना नहीं था, लेकिन धीरे-धीरे जब आपका विश्वास बढ़ा तब जाके ये आपकी हृदय रेखा भी बढ़ी, जो कहीं ना कहीं अब आपको धार्मिक और आध्यात्मिक गुण देती हुई दिखाई दे रही है। जब, जब भी शनि पर ऐसी आड़ी रेखा होती है, कोई काम एक मेहनत में नहीं बनता, रुक रुक करके या देरी से काम बनने की युति होती है और स्टेप बाय स्टेप ग्रोथ मिलने के योग निर्मित होते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अगर देखा जाए तो शनि पर्वत के रिगार्डिंग या शनि ग्रह के रिगार्डिंग ही तकलीफ दिखाई दे रही है, बाकी सारे कॉम्बिनेशंस आपके हथेली में तकरीबन वैलिड है, अच्छे हैं। अब हम बात करें आपके लक लाइन के बारे में, तो आपके लक लाइन में कहीं से कहीं तक कोई कमी नहीं है, लेकिन आप एक कॉम्बिनेशन ये देख पाएंगे कि जितनी भी आपकी लक लाइन है यहाँ पर सबके सब आपकी हार्ट लाइन पर रुक रही है। और हार्ट लाइन पे जब भी रख, लक लाइन रुकती है तो ऐसे जातक इमोशनल डिसीजंस लेने के कारण या इमोशनल बिहेवियर करने के कारण या इमोशनल थिंक या उसके रिगार्डिंग एक्शन लेने के कारण अपने भाग्य को कमज़ोर करते हैं। अब जैसे कि आपका इमोशंस ठीक है, नॉर्मल है, तो आप कोई भी काम बहुत मन से लगन से करेंगे। इमोशन ठीक नहीं है, मूड स्विंग्स इश्यूज है या किसी बात को लेकर के चिंतित प्रभावित है, तो डेफिनेटली किसी काम को आप हाथ नहीं लगाएंगे। तो जो व्यक्ति बहुत अधिक इमोशनल बिहेव करते हैं या इमोशनल डिपेंडेंट होते हैं, उनके हाथ में ऐसी ही लक लाइन हार्ट लाइन पर रुकती है, क्योंकि आप कर्म के हिसाब से या अपने खुद के एफर्ट के हिसाब से नहीं बल्कि इमोशंस के हिसाब से चल रहे हैं। अब इस कंडीशन में कोई भी काम शुरू तो ईजिली हो जाएगा, आपका कोई भी डिज़ायर एम्बिशन कंप्लीट करने के लिए अपॉर्चुनिटीज़ भी मिल जाएगी, लेकिन फाइनल रिजल्ट आपको फिर नहीं मिल पाएगा क्योंकि ये सैटर्न तक नहीं पहुंच पा रहा है। इसीलिए कितने दफ़ा आपका काम बनते बनते बिगड़ा है, मुंह के पास निवाला आते आते रह गया है। इसका सिर्फ एक ही रेमेडी है कि आप अपने दिनचर्या को बहुत ज़्यादा सिस्टमेटिक करिए। आप यहाँ पर कोई भी काम आधे अधूरे छोड़कर किसी दूसरे पर ना जाएं और सबसे मेन इमोशंस के बिहाफ पर रिएक्ट करना बंद करें। इसके लिए कुछ भी नहीं करना है, सुबह जल्दी उठना है, प्राणायाम करना है, जॉगिंग करना है ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके, यानी चार से छः के बीच में। और जो भी काम करना है प्रॉपर प्रो कॉन्स एनालिसिस या प्लानिंग के अकॉर्डिंगली करना है। अभी से एक साल का प्रिपरेशन ना करते हुए अभी से पाँच या दस साल का प्लानिंग करके चलना है। जब आप ये सारी चीज़ें करने लगेंगे और सैटर्न रेमेडी एक सेपरेट है जो मैं आपको whatsapp पर शेयर कर दूंगा, वो करने से आपका जितना भी दुख आ रहा है, तकलीफ आ रहा है, उदासीनता आ रही है और किसी भी प्रकार का यहाँ पर भय जो आ रहा है, वो सारी चीज़ें ख़त्म हो पाएगी। आप हंड्रेड परसेंट सबको प्राउड फील करा पाएंगे या कह सकते हैं कि आपके कारण लोगों के काम बनेंगे, क्योंकि आपके सूर्य के ऊपर त्रिशूल का चिन्ह है और ये बहुत शुभ चिन्ह माना जाता है। आपके जो इष्ट देवता भी हैं वो भी शिव जी हैं, तो शिव जी की आराधना भी यहाँ पर आपका, आपके लिए करना बहुत ज़्यादा शुभ रहेगा। देखिए, आप जो हनुमान जी के प्रति बहुत ज़्यादा डिवोटी हैं और उनके लिए जो काम कर रहे हैं उससे आपके मंगल बहुत अच्छे हो रहे हैं। वो दिख भी रहा है हाथ में, क्योंकि मंगल का अंदरूनी वो बाहरी मंगल दोनों विकसित अच्छा है और बाहरी मंगल पर भी तकरीबन एक स्क्वायर जैसा और फिश सिंबल जैसा साइन बनते हुए दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार के साइंस व्यक्ति को अंततः विजय प्राप्त करवाते हैं। लेकिन अगर आप उसके कंपैरिजन में उस या उन्हीं के साथ साथ शिव जी की भी आराधना करें तो आप पाएंगे कि आपके जीवन में बहुत ज़्यादा पीस, हैप्पीनेस और तमाम तरह के प्लेजर और डिज़ायर के फुलफिलमेंट होना शुरू हो रहा है, काम सरलता से बनना शुरू हो रहा है। त्रिशूल का चिन्ह एक ऐसा चिन्ह होता है सूर्य के ऊपर जिसके तहत व्यक्ति कुलदीपक होता है। ऐसे बहुत सारे चिन्ह होते हैं जो कुलदीपक के योगों को निर्मित करते हैं, लेकिन त्रिशूल इस बात को दर्शा रहा है कि आपके कारण लोगों का काम ईजिली होगा, क्योंकि आपके पास रिसोर्सेज या कॉन्टैक्ट्स बहुत स्ट्रांग रहने वाले हैं। आप खुद भी ऐसे पावर पोजीशन या अथॉरिटी में या इस लायक रहने वाले हैं कि लोग आपके पास अगर आए तो खाली हाथ ना जाएं। तो ये इतना शुभ चिन्ह है, तो प्राउड तो होना ही है सबको। लेकिन दिक्कत कहाँ आ रही है? दिक-, दिक्कत सिर्फ और सिर्फ सैटर्न के रिगार्डिंग आ रही है। तो सिर्फ आप अगर इसको ठीक कर लें, आपका 95% अबव जो प्रॉब्लम या इशू है वो ख़त्म हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम देखें तो बीच में जो ये रेखा होती है, खासकर इस प्रकार की ये रेखा देखें आप या ये, इसे विद्या रेखा कहते हैं। आपके द्वारा दिया गया किसी को एडवाइस या सजेशन बहुत काम आएगा। इवन आपके द्वारा बनाया नोट्स अगर किसी को हम दे दें तो वो व्यक्ति कहीं ना कहीं पास भी कर जाएगा या एग्ज़ाम निकाल देगा। क्यों? क्योंकि आपका जो ज्ञान है या सजेशन जो है या बुद्धिमत्ता है वो दूसरों के बहुत ज़्यादा ही सपोर्ट कर रहा है। इस कंडीशन में कंसल्टेंसी एज अ मीडिएटर या एज अ टीचर कोई भी काम करना बहुत शुभ फलदायक होता है, क्योंकि आपका भाग्य उसी में है, आपका योग उसी में अच्छा है, तो आपका द्वारा दिया गया सजेशन अगर कोई फॉलो कर ले वो बेकार जाएगा ही नहीं। तो बहुत ज़्यादा जो वैल्यू है आप जैसे जातकों का लाइफ में बढ़ जाता है तब जब आप इन सारी चीज़ों के रिगार्डिंग कुछ वर्क करें।
इसके अलावा यहाँ पर मरकरी माउंट के रिगार्डिंग बात करें तो ये पर्वत दबा हुआ है। तो जब भी मरकरी माउंट दबा हुआ रहता है तो इस कंडीशन में यह क्या करता है कि फाइनेंशियल जो बैलेंस है वो थोड़ा डिस्टर्ब करता है। जैसे एग्जाम्पल, आपको पता है कि आपकी जेब में हज़ार रुपये है, लेकिन जब आप मार्केट में जाएंगे आपके पास से कब पैसा कितना निकल जाएगा आपको समझ में नहीं आएगा। फिर जब आप हाथ डाल रहे हैं तो पता चल रहा है कुछ भी नहीं बचा। ये क्या इशू, ये क्या दर्शा रहा है कि अननेसेसरीली एक्सपेंसेस, ओवर एक्सपेंसेस यहाँ पर होता है, जिसके कारण फाइनेंस डिस्टर्ब होता है। दूसरा, नॉलेज बहुत अच्छा रहता है। जैसे जुपिटर आपका अच्छा है तो ये नॉलेज बहुत अच्छा देगा, लर्निंग क्वालिटी, कैपेबिलिटी बहुत शानदार होती है। कैसे, कब, किस तरह से इंप्लीमेंट करना है ये मरकरी दर्शाता है, तो मरकरी यहाँ ठीक नहीं है। इसीलिए स्टार्टिंग में कहा गया कि बोलना कुछ और रहता है, कह कुछ और जा रहे हैं। इसके अलावा किसी भी प्रकार का कैलकुलेशन हो गया, रीजनिंग हो गई, लैंग्वेज के ऊपर पकड़ हो गई, और सबसे मेनली तो यहाँ कन्विंस करने की जो कैपेबिलिटी हो गई, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा कम हो जाती हैं या इन सब के रिगार्डिंग अच्छा एक प्रकार से रिजल्ट नहीं मिल पाता है। इसीलिए इंटरव्यू फेस करने में या पब्लिक को फेस करने में या अपनी बात को सही ढंग से कहने में ये इश्यूज जो है देने लगता है। अब यहाँ पर आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते, नहीं तो एटलीस्ट उसको सुन सकते हैं। तो बुध के रिगार्डिंग जितने भी इश्यूज है वो ख़त्म होगा। नहीं तो आप हरे पेन का उपयोग ज़्यादा करें अपने लेखन कार्य के रिगार्डिंग, तो आप पाएंगे कि आप जो भी लिख रहे हैं या कर रहे हैं उसमें बहुत ज़्यादा सुधार हो रहा है या फिर उसका इम्प्लीमेंटेशन अच्छा हो रहा है। इस कंडीशन में किसी भी पंछी को हमेशा दाना देते रहना, पालना कोई ख़राब नहीं होता, बहुत अच्छा माना जाता है। और गाय को भी हरा चारा दे सकते हैं। ये इतने सारे सजेशन इसलिए दिए गए ताकि आप अपने सूटेबिलिटी के अकॉर्डिंगली कोई भी काम करें। आपका मरकरी अच्छा है लेकिन रिस्पॉन्स अच्छा नहीं कर रहा है। अच्छा क्यों कहा गया इसको? क्योंकि यहाँ पर आपकी मरकरी लाइन बहुत स्ट्रांगली अवेलेबल है, जो बिजनेस सेंस, लक, इंटेलिजेंसी और हेल्थ, इन सारे इंडिकेशंस के लिए, इवन मनी के लिए भी बहुत अच्छी मानी जाती है। लेकिन जब भी कोई पर्वत वीक होता है या दबा हुआ होता है तो चाहे इंडिकेशंस या साइंस कितने ही पॉजिटिव क्यों ना हो, वो अपने रिजल्ट हंड्रेड परसेंट दे ही नहीं पाता। इसलिए बहुत लोग आपको अपने जीवन में ये भी कह चुके रहेंगे कि इतने काबिल होने के बावजूद भी इत-, इतना जो है अभाग्य का सामना करना पड़ रहा है, आपके अंदर तो कुछ कमी है ही नहीं, तब भी इतना सब फेस करना पड़ रहा है, आपको तो अभी तक तो निकल जाना चाहिए था, हो आपका तो ये हो जाना चाहिए था। जब मरकरी ऐसे थोड़ा डिस्टर्ब होता है तो ऐसे इस प्रकार की बातें बहुत सरलता से सुनने को मिल जाती हैं। इसलिए पब्लिक डीलिंग या फेस करने में भी डिफिकल्टीज आने लगता है। तो इसको थोड़ा अगर आप ठीक करें तो ये भी आपके लिए बहुत सही रहेगा। और मरकरी के ऊपर जब भी एक से अत्यधिक रेखा होती है, बहुत सिंपैथेटिकल नेचर, अप्रोच एंड एक प्रकार से देखा जाए तो साइकोलॉजिकल वे से बहुत अच्छा दूसरों को हेल्प कर पाने में, यानी डिमोटिवेटेड पर्सन को मोटिवेट कर पाने में। अब जिससे आपका कंफर्ट अच्छा है, बातचीत अच्छी है, उसको कहीं ना कहीं आप मोटिवेट या गुड वाइब्स दे पाने में सक्षम रहेंगे।
जब भी यूनियन लाइन की अवेलेबिलिटी दो होती है तो लाइफ में दो बार बहुत गहरा अटैचमेंट या रिलेशन बनने के चांसेस क्रिएट होते हैं। इसीलिए जो सेकंड वन लाइन है वो यहाँ पर आपकी जो अवेलेबल हो रही है वो अराउंड थर्टी टू के एज के आसपास में हो रही है। तो इसी पीरियड में आपके मैरिज के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई हैं। हृदय रेखा में जब भी रेखा नीचे की तरफ आती है तो मातृभक्त होते हैं, यानी माता पिता के अच्छे सेवक होना या उनके प्रति बहुत ज़्यादा डिवोटेड होना। तो आप अपने फैमिली को बहुत ज़्यादा सुख दे पाने में सक्षम रहेंगे और आपकी हार्ट लाइन बहुत फील करके चल रही है। आप अपने इमोशंस को प्योरली किसी के सामने शेयर नहीं कर पाते। हालांकि आपका नेचर इमोशनल है, लेकिन हार्ट लाइन इतनी फैलना सीधी इस बात को दर्शा रही है कि बातों को मन में आप दबा लेते हैं। ये चीज़ नहीं करनी चाहिए। आप अगर कह नहीं पा रहे हो तो एटलीस्ट उसको लिखिए, लेकिन अपने इमोशंस को आप बाहर निकालिए, क्योंकि अगर ये चीज़ नहीं निकलेगा तो आप उसी चीज़ों में कहीं ना कहीं लगे रहेंगे, पड़े रहेंगे। तो ये चीज़ें आपको खुद को हार्म जो है करना शुरू कर देगी। और हार्ट लाइन का ऐसा फैलना कोलेस्ट्रॉल के रिगार्डिंग, ब्लड प्रेशर के रिगार्डिंग प्रॉब्लम क्रिएट करना शुरू करता है। तो ये सारे इश्यूज ना हो, इसलिए इमोशंस को बाहर निकालना, जेन्युइन फ्रेंड या कलीग रखना, या फिर कोई अगर ना भी मिले तो खुद से ही बात कर लेना, ईश्वर से बात करना आपके लिए ठीक रहेगा। इसके अलावा जब रेखा मंगल से थोड़ा कनेक्ट करती है तो ये थोड़ा मांगलिक योग का निर्माण करती है, इसलिए कुंडली मिलान करके मैरिज करना ठीक होता है। हनुमान जी के जो मंदिर विजिट आप कर रहे हैं, जो काम कर रहे हैं, उससे आपका एग्रेशन कंट्रोल होता दिखाई दे रहा है। मंगल की तरफ से जो भी नेगेटिव पॉइंट आते हैं, जैसे कि बेचैनी आ जाती है, हड़बड़ी आ जाती है, गलत डिसीजंस लेते हैं या फिर रोग ऋण शत्रु बढ़ते हैं, वो सारी चीज़ों में कमी यहाँ पर आपके हनुमान जी कर रहे हैं, यानी रक्षा दे रहे हैं, संकट से आपको निकलवा रहे हैं। लेकिन सफल होने के लिए आपको शनि को और यहाँ पर बुध को स्ट्रॉन्ग करना ज़्यादा ज़रूरी है। आपका सूर्य खराब नहीं कह सकते, क्योंकि सूर्य के ऊपर एक क्रॉस का साइन बन सकता था, लेकिन ये बना नहीं। अनदर लाइन आकर के अटैच हो सकती थी, ये हुई नहीं। तो ये इन सारी चीज़ों को दर्शा रहा है कि आप अपने काम को लेकर के बहुत ज़्यादा सीरियस हैं और एट द एंड संघर्ष कितना ही हो लेकिन सफलता आपको मिलेगा, क्योंकि इधर त्रिशूल में भी बायफोर का साइन है तो बहुत लोगों का खर्चा अपने जीवन में उठाने वाले आप जैसे जातक पाए जाते हैं। और इसीलिए अभी भी आपको आपके काम के रिगार्डिंग बहुत ज़्यादा सेटिस्फेक्शन, स्टेबिलिटी या कह सकते हैं कि सिक्योरिटी नहीं है। वो इसीलिए नहीं है क्योंकि अभी सनलाइन बहुत प्रॉपरली रिस्पॉन्स नहीं कर पा रहा है, क्योंकि ये भी डिपेंडेंट किस पे है, सैटर्न पे है। आप ये अगर यहाँ बीच में देखें तो यहाँ बीच में आपको उभार दिखेगा। ये जब इस प्रकार का उभार होता है तो ये व्यक्ति को थोड़ा सीरियस बनाता है। रहते रहते भीड़ से अलग होना, एकांत प्रिय किस्म का नेचर होना, ऐसा क्यों? क्योंकि ये इस बात को दर्शा रहा है कि आप अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग या फिर अपने थॉट प्रोसेस से नीचे तो वर्क करिए ही मत। आप बहुत बड़े ले, यहाँ पर लेवल के लिए बने, आप खुद इतने सक्षम बने हैं कि दूसरों को सक्षम बना सकें। तो इसीलिए सैटर्न की तरफ से जो भी थोड़ी बहुत कमी है वो जैसे ही क्लियर हुआ बहुत बड़ा पोजीशन मिलेगा। जब भी मंगल की इस प्रकार की रेखा आती है तो इसे कहते हैं यहाँ पर पूर्व पुण्य रेखा, और इसको इंग्लिश में कहते हैं डेडिकेशन लाइन।
इस प्रकार की रेखा दो इंडिकेशन देती है। हिंदू palmistry के अकॉर्डिंगली आप जैसे जातक इस जन्म में अपने जितने भी पेंडिंग कर्माज है वो सब क्लियर करने आते हैं। इसीलिए ये भी एक इंडिकेशन दे रहा है कि इतनी कैपेबिलिटी होने के बावजूद भी सफलता क्यों नहीं मिल रही, क्योंकि वो सब पेंडिंग कर्माज है, उतना जूझना उतना तकलीफ लेना है। दूसरा, ये इस बात को दर्शाता है कि आपके ऊपर इस जन्म में बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आएगी, बहुत लोगों को ले करके आपको चलना पड़ेगा। तो ये भी यहाँ देखने को मिल रहा है। हार्ट लाइन के एंड में नीचे की तरफ रेखा ज़्यादा है। और अगर हम बात करें सेपरेट इसको डेडिकेशन लाइन के अकॉर्डिंगली, तो इसका तात्पर्य ये निकल के आता है कि आप जैसे जातक अपने काम के प्रति, वर्क के प्रति, जॉब के प्रति बहुत एक्सट्रीम डेडिकेटेड पाए जाते हैं। और हार्ड वर्क इसी कारण से लाइफ में बढ़ता है, क्योंकि छोटी से छोटी चीज़ भी खुद के दम पर सीखना इस कंडीशन में पड़ती है। लेकिन एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है मंगल पे स्क्वायर का, और ये कॉम्बिनेशन बहुत रेयर ही पाया जाता है। इसके रिगार्डिंग कोई भी वीडियो आपको नहीं मिलेगा। इस प्रकार का चिन्ह तब होता है जब हनुमान जी की वास्तव में कृपा आती है। रोग, ऋण, शत्रु और जितने भी एनिमीज इन केस बनते हैं, जितने भी कॉम्पिटिटर इन केस अगर बनते हैं, वो सब डिस्ट्रॉय ऑटोमेटिकली होते हैं। आपको आगे से कुछ नहीं करना पड़ता, कोई आपका बाल से बाका भी नहीं कर पाएगा इस कंडीशन में। और ये आउटर मार्स पे डेवलप्ड हुआ है, इसलिए मेंटेलिटी बहुत स्ट्रॉन्ग इस कंडीशन में हो जाती है। हाइपरटेंशन वरीज ख़त्म होती है और स्थिरता मानसिकता में बहुत एक्सट्रीम बढ़ती है। हालांकि ये साइन अभी थोड़ा धुंधला है, इसलिए कह सकते हैं कि इसका रिस्पॉन्स इतना अभी इमीडिएट नहीं आ पा रहा है, लेकिन डेफिनेटली हार्डली छः से आठ महीने के अंदर में इसका रिस्पॉन्स बहुत हाई आएगा और बहुत बड़ा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको सफलता देखने को मिल जाएगा। इसका एक सिग्निफिकेंस मैं आपको लाइफ लाइन पे भी देना चाहूँगा कि लाइफ लाइन में जो प्रोग्रेस लाइन निकल रही है, ये थोड़ा देरी से यहाँ पर निकल रहा है, लेकिन ये बहुत स्ट्रॉन्ग यहाँ पर आपकी सक्सेस लाइन्स हैं। ये यहाँ पर निकल रही है थर्टी फोर फाइव में, फोर्टी वन में, फोर्टी फोर में। तो ये एजेस थोड़े से लेटर में आ रहे हैं, लेकिन ये इस बात को दर्शा रहा है कि बहुत ग्रेट लेवल का सक्सेस आपको जो है लेटर एज में मिलेगा। सेकंड हाफ बहुत अच्छा आपकी लाइफ का रहने वाला है, यानी थर्टी फाइव के बाद में। और यहाँ पर जो लास्ट स्ट्रगल लाइन है वो अवेलेबल है थर्टी टू के एज के आसपास तक, उसके बाद में कोई इशू नहीं है। और ये जो सपोर्टिव लाइन चल रही है इसे guardian angel line and protection line कहते हैं। और इस प्रकार की जब रेखा होती है तो स्पाउस का, दूसरों का, स्ट्रेंजर का, ईश्वरीय कृपा अनुकंपा हमेशा मौजूद रहता है, जिसके कारण स्ट्रेंजर का भी, अननोन व्यक्ति का भी सपोर्ट मिलता है। यहाँ पर आप एक कॉम्बिनेशन देखेंगे, माइंड और लाइफ लाइन जब इस प्रकार से मर्ज होती है तो फैमिली के ऊपर डिपेंडेंसी थोड़ी ज़्यादा होती है, और ये डिपेंडेंसी अराउंड ट्वेंटी थ्री के एज के आसपास तक थी। यानी कहीं ना कहीं फैमिली पे या उन्हीं के रिगार्डिंग सजेशंस पे आप कहीं ना कहीं चल रहे थे। आपका खुद का भी बुद्धि काम करने लग गया था उम्र उन्नीस के बाद में कि खुद के रिगार्डिंग भी आपने डिसीजंस लेना काम करना शुरू किया था, लेकिन आपका कंफ्यूजिंग माइंडसेट उम्र नाइनटीन से लेकर के ट्वेंटी फोर तक एटलीस्ट रहा था।
इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर मंगल के रिगार्डिंग स्ट्रेस लाइन आने लग गए, तो ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली आइलैंड का फॉर्मेशन क्रिएट कर रहे हैं। आइलैंड का फॉर्मेशन लाइफ को स्टक करता है, बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं दे पाता। तो यहाँ पर ये आइलैंड जो अवेलेबल है माइंड लाइन के अकॉर्डिंगली ये अवेलेबल है थर्टी वन के एज तक, तो इसीलिए थर्टी वन तक थोड़ा स्ट्रगल है। थर्टी टू के बाद से एक्सट्रीम लेवल की सक्सेस है, क्योंकि यहाँ से सीधे रेखा सूर्य की तरफ जा रही है, माइंड लाइन आगे की तरफ बढ़ रही है और एक माइंड लाइन पूरी डिक्लाइन है। तो ये डीप थिंकर और बहुत ज़्यादा ग्रेट इमेजिनेशन स्किल्स और हद हर बात के जड़ तक जाना, researching type of nature personality होना, गुड ऑब्जर्वेशन होना, खुद के ख्यालों में रहना, इन सभी सारे कॉम्बिनेशंस को क्रिएट करता है। तो इस माइंड लाइन को ख़राब तब कहेंगे जब आप ओवर थिंकिंग या नेगेटिव थिंकिंग करें, क्योंकि तब ये मेंटल स्ट्रेस, प्रेशर या एनजाइटी देगा। लेकिन अगर आप किसी भी तरह से अपने आप को बिजी रख पा रहे हैं, किसी न किसी काम में इन्वॉल्व रख रहे हैं या रिसर्च कर रहे हैं, तो ये माइंड लाइन इतने ग्रेट लूप होल्स देगा या इतने ग्रेट रिसर्च देगा कि इन्वेंशंस भी आप कर पाएंगे। तो माइंड लाइन के रिगार्डिंगली कोई भी कमी नहीं है और लाइफ लाइन का जो स्ट्रक्चर है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो रहा है, बाहर की तरफ रेखाएं झुक रही हैं, हंड्रेड परसेंट फॉरेन कनेक्शन रहेगा, बर्थ प्लेस से दूर सेटलमेंट रहेगा, स्पिरिचुअल और ज़्यादा आप एक्टिव होने वाले हैं और ये सपोर्टिव लाइन है तो प्रकृति के द्वारा सपोर्ट तो आपको बहुत अच्छा है, उसके रिगार्डिंग चिंता नहीं है। इंटरनल आउटर मास दोनों डेवलप ठीक है, तो मानसिक और शारीरिक दोनों रूप से बलवान रहेंगे। शुक्र डेवलप्ड अच्छा है तो लग्जरीज, कंफर्ट या रॉयल्टी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छा रहेगा। बहुत बेफिजूल की चिंता जब कोई व्यक्ति करता है तो इतनी सारी आड़ी रेखा होती है, तो कोशिश करें अपने आप को कूल काम रखने का, किसी भी प्रकार का स्ट्रेस वरीज या अननेसेसरीज वरीज लेने से बचें। जितना रिलेशन कम यहाँ पर बिगाड़ें तो आपका शुक्र और ज़्यादा पीस एंड हैप्पीनेस देगा। केतु पर बायफोर ट्रैवलिंग्स के लिए अच्छा और लॉन्ग लाइफ के लिए अच्छा माना जाता है। और मनी ट्रायंगल का फॉर्मेशन तकरीबन अवेलेबल है, तो यस पैसा अच्छा आएगा, रुकेगा, सदुपयोग भी होगा। ग्रेट रेक्टेंगल का फॉर्मेशन यहाँ भी बन रहा है, तो ये भी प्रॉस्पेरिटी प्रॉपर्टी अच्छी देता है। लेफ्ट हैंड में भी हम देखें तो यहाँ पर भी देख सकते हैं कि माइंड लाइन पहले एक डिक्लाइन हुई, फिर अनदर माइंड लाइन आकर के बहुत सपोर्ट करके आगे की तरफ बढ़ रही है। तो बहुत ज़्यादा आपके ऊपर वर्कलोड या फिर कह सकते हैं कि टॉप पोजीशन अथॉरिटी थर्टी फोर के आसपास में आने वाला है हंड्रेड परसेंट, क्योंकि यहाँ पर भी आप एक तरीके से देखें तो एक आइलैंड का फॉर्मेशन आपको दिख जाएगा। तो थोड़ा स्टक लाइफ आपकी अराउंड ट्वेंटी थ्री फोर के आसपास से हुई है, जो थर्टी वन टू तक रहेगी एटलीस्ट। तो करियर के रिगार्डिंग भी आपको जो बहुत ड्रास्टिक चेंज या पॉजिटिव चेंजेस या कह सकते हैं कि भाग्योदय की जो स्थिति है हंड्रेड परसेंट थर्टी वन के एज के बाद में अवेलेबल है। इसलिए चिंता ना करें, रेमेडीज़ के रिगार्डिंग वर्क करें। आप बहुत एक्सट्रीम लेवल के सक्सेसफुल होने वाले हैं बहुत जल्द। सूर्य भी यहाँ पर आपका कहीं ना कहीं पॉजिटिव है, सैटर्न भी पॉजिटिव है, तो ये सारी रेखाएं बनी ही हैं पैसा देने के लिए या फिर डिज़ायर कंप्लीट करने के लिए। इसे बिल्कुल बेफिक्र रहिए, पैसा बहुत अच्छा आएगा, मल्टी मिलियनर बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो आशा करता हूँ आपके सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।